Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ Climbing Rose का देखिए बड्स आ चुके हैं। तो बड्स आने के बाद हमें प्लांट्स को कैसे देखभाल करनी है वही आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, और कैसा फर्टिलाइज़र देना है, साथ में कैसा केयर लेना चाहिए बड्स आने के बाद। और ऐसे भी हमारा प्लांट्स में फर्टिलाइज़र डालने का एक महीना हो गया है, तो इसलिए अभी हम दोबारा से फर्टिलाइज़र डालेंगे और साथ में इसका कंप्लीट केयर टिप्स भी हम शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसीलिए वीडियो पूरा एंड तक आप ज़रूर देखिएगा। और देखिए हमारे प्लांट्स में बहुत सारे बड्स आ चुके हैं। अगर आपका, आपके पास भी ये प्लांट है तो आपका प्लांट्स में भी ऐसा ही करके बड्स आए होंगे। अगर आप मेरे जैसा करके केयर करते हैं तो ज़रूर आया होगा। और देखिए ये वाला प्लांट में तो बहुत सारे बड्स आ गया है और ये सारे मेरा पॉट्स में है और मेरे ग्राउंड में भी है ये प्लांट, उसमें तो बहुत सारे बड्स उसमें भी है। तो वो तो मैं आप लोगों को अलग से एक दिन दिखाऊंगी जब फूल खिल जाएंगे तब। और देखिए ये पॉट में है, फिर भी कितने सारे बड्स से एकदम भरा हुआ प्लांट है। और इसीलिए अभी हमें ऐसा फर्टिलाइज़र भी देना है ताकि सारे बड्स अच्छे से खिल जाए और बहुत ही हेल्दी बन के खिले। तो इसलिए उस हिसाब से हमें फर्टिलाइज़र डालना पड़ेगा और साथ में इनका केयर टिप्स भी मैं शेयर करूंगी। अगर आपने मेरा प्रीवियस पहले का वीडियो नहीं देखा है तो वो सारे वीडियो ज़रूर चेक कीजिएगा, कैसे हमें पॉटिंग मिक्स देना पड़ता है Climbing Rose को पॉट में ग्रो करने के लिए। ये देखिए ये वही प्लांट है जिसको मैं हर बार आप लोगों को दिखाती हूँ और इसी के ऊपर ही मैं फर्टिलाइज़र डाल के आप लोगों को दिखाती हूँ। और फरवरी महीने में हम इसका प्रूनिंग किया था, साथ में अच्छे से फर्टिलाइज़र डाला था। तो इसका कंप्लीट वीडियोस मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, पूरा सीरीज ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, कौन सा महीने में कैसे करके हमें फर्टिलाइज़र देना है, क्या-क्या फर्टिलाइज़र देना है। तो फ्रेंड्स, इसीलिए आपने अगर पहले का वीडियो नहीं देखा है तो वो सारे वीडियोस भी आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो इस बार पहले हम फर्टिलाइज़र डालते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मिट्टी को आपको पहले से ही मॉइस्ट करके रखना पड़ेगा। ये देखिए, तो पहले दिन ही आपको अच्छे से पानी, ऐसे ही गुलाब को आपको मॉइस्ट करके रखना ही होता है हर रोज़। तो अगर किसी वजह से ना हो फिर भी आप जिस दिन फर्टिलाइज़र डालेंगे उसके पहले दिन ऐसे करके मिट्टी को मॉइस्ट कर कीजिएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट डे आप फर्टिलाइज़र डालिएगा। तो देखिए आज हम जो फर्टिलाइज़र डालेंगे ये है एनपीके जो वाटर सोल्यूबल है वो, और साथ में ये है मैग्नीशियम सल्फेट, ये है सुपर फॉस्फेट और ये है मस्टर्ड केक पाउडर और साथ में ये है पोटाश। तो यहाँ पे इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही सारे हैं, बस मस्टर्ड केक को छोड़ के। और ये है नीम केक पाउडर, अगर अवेलेबल है तो दे दीजिएगा, नहीं होने से भी चलेगा। तो देखिए ये एक टेबल स्पून है, उसी से हमें आधा चम्मच ये जो एन पी के नाइनटीन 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 ये है, तो उसको आपको आधा चम्मच लेना है।
और एप्सम सॉल्ट ये यानी मैग्नीशियम सल्फेट, इसको भी हाफ़ स्पून लेना है। ये ये जो स्पून है वो टे, टेबल स्पून है तो उसी से लेना है। और साथ में देखिए यह है सुपर फॉस्फेट, इसको हमें डेढ़ चम्मच लेना है, वन एंड हाफ़ स्पून। अगर यह आपके पास अवेलेबल नहीं है तो फिर आप बोन मिल ही ले लीजिएगा, तो अब आप टू टेबल स्पून ले लीजिएगा, दो चम्मच ले लीजिएगा। और साथ में हमें ये देखिए आधा चम्मच मैंने ले लिया, आधा से भी कम ले लिया क्योंकि ये इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है तो थोड़ा सा ज़्यादा होने से फिर प्लांट्स ख़राब हो सकता है इसलिए। और ये मस्टर्ड केक पाउडर भी आपको दो चम्मच लेना है और साथ में जो पोटाश है इसको आपको एक चम्मच लेना है, वो भी एकदम भरा के नहीं लेना है, बस ऐसा करके लेने से ही हो जाएगा। तो ये देखिए, तो ऐसे करके आपको एक चम्मच पोटाश लेना है। तो ये हो गया। और साथ में जो नीम केक पाउडर है वो अगर आपके पास अवेलेबल है तो डालिएगा। और ये भी हमें एक चम्मच डालना है, एक से डेढ़ चम्मच भी आप डाल सकते हैं क्योंकि ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है तो इसलिए। और ये डालने से प्लांट्स का इम्यूनिटी पावर बढ़ जाते हैं, तो आपके पास अवेलेबल होने से हर महीने में आप मिट्टियों में डाल सकते हैं। और ये सबको अच्छे से हमें मिलाना है, मिलाने के बाद हमें प्लांट्स में डालना है, प्लांट्स के चारों तरफ डालना है। और फ्रेंड्स ये फर्टिलाइज़र जो है ये मैंने बारह इंच के पॉट के हिसाब से बनाया है। अगर आपका आठ इंच का पॉट है तो फिर इसको तीन पार्ट करके वहाँ से एक पार्ट आपको आठ इंच के पॉट में देना है और दस इंच का पॉट होने से दो पार्ट देना है और तीन अगर ये बारह इंच पॉट होने से तो पूरा ही देना है, यानी तीनों पार्ट ही आपको प्लांट्स में देना है। तो ऐसे करके आप फर्टिलाइज़र दे दीजिएगा और फर्टिलाइज़र डालने के बाद आप प्लांट्स में पानी दे दीजिएगा। और उसके अलावा जो हमें प्लांट्स में वाटर सोल्यूबल कुछ फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड, फंगिसाइड वो सब भी देना है। फ्रेंड्स अभी अच्छे से ब्लूमिंग होने के लिए आप जो एनपीके है वो भी अभी अभी डालिएगा, फूल खिलने के बाद नहीं डालने से भी हो जाएगा, लेकिन अभी आप ज़रूर डालिएगा अगर अवेलेबल है तो। पाँच छः दिन के बाद, जैसे आज आपने फर्टिलाइज़ किया है तो पाँच छः दिन के बाद आप स्प्रे कीजिएगा वो सेम रेशियो का एनपीके, यही नाइनटीन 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 आधा चम्मच एक लीटर पानी में अच्छे से घोल के आप प्लांट्स में स्प्रे कर सकते हैं अगर अवेलेबल है तो। और साथ में जो माइक्रो न्यूट्रिशन है वो भी आप स्प्रे कर सकते हैं अभी, लेकिन फूल खिलने के बाद उसको आपको स्प्रे करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसका फूलों में स्पॉट लग जाते हैं तो वो अच्छा नहीं दिखता है, इसलिए तो वो फिर आपके पास अवेलेबल होने से वो भी आप स्प्रे कर सकते हैं। और साथ में मैग्नीशियम सल्फेट आप स्प्रे कीजिएगा अभी तो अच्छे से ब्लूमिंग करेगा, सारे बर्ड्स अच्छे से खिल जाएगा। और इसीलिए हमने मिट्टी में भी डाला है।
और पेस्टिसाइड, फंगिसाइड का तो स्प्रे करना ही करना है। पेस्टिसाइड डाइमेथोएट थर्टी परसेंट का कोई भी पेस्टिसाइड आप स्प्रे कर सकते हैं। थर्टी ड्रॉप्स एक लीटर पानी में खोल के स्प्रे करना है। और फंगिसाइड भी एक चम्मच से थोड़ा सा कम ही लीजिएगा, आधा चम्मच ऐसा एक लीटर पानी में अच्छे से घोल के आप प्लांट्स में स्प्रे कीजिएगा फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर। और जो एनपीके है वो आपको हफ़्ते में एक बार स्प्रे करना है, सेवन डेज़ के अंदर अंदर आपको स्प्रे करना है अभी Climbing Rose में। और साथ में जो पेस्टिसाइड है वो भी फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर स्प्रे कीजिएगा तो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यही था मार्च महीने का क्या टिप्स Climbing Rose के लिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से रहिए और खुश रहिए। Thank you so much for watching my video.